नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ top nine instant personal loan apps के बारे में। लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए एक ज़रूरी बात बता दूँ, अगर आप इस वीडियो को इंस्टाग्राम पेज पर देख रहे हो तो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो जरूर कर लीजिएगा। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों, जो top nine instant personal loan apps हैं उसके बारे में आज मैं बहुत सारी आपको डिटेल्स में बातें बताऊंगा, तो आपको इस वीडियो को कंटिन्यू एंड तक वॉच करना है। अगर आपको बिना सैलरी से, बिना बैंक स्टेटमेंट, सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से लोन चाहिए, अगर आप सैलरीड हैं, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो भी आपको लोन प्राप्त हो सकता है। आप मतलब कोई भी अगर आप काम करते हैं, आपके बैंक अकाउंट में इनकम रिसीव होती है, तो आप यहाँ पर जो मैं आपको एप्लीकेशन बताऊंगा इनमें से आप किसी एप्लीकेशन से ट्राई करके देख लीजिएगा जो भी आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से मैच करती हो। खैर, तो कुछ देखिए प्ले स्टोर में फर्जी लोन एप्लीकेशन भी मौजूद हैं, तो ऐसी किसी भी लोन एप्लीकेशन को मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल मत कीजिएगा। हमेशा एनबीएफसी रजिस्टर्ड या बैंक रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन से ही आपको लोन अप्लाई करना चाहिए। इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं तो देखिए, बार बार बहुत सारी लोन एप्लीकेशन से भी आपको लोन अप्लाई नहीं करना है। लोन अप्लाई करने से पहले terms and condition, loan agreement letter, sanction letter जरूर ध्यान से पढ़िएगा। मैं आपको जितनी भी लोन एप्लीकेशन बता रहा हूँ ये सभी एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन है। आप इनसे बेझिझक लोन अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फिर से बता रहा हूँ, लोन को समय पर जरूर चुकाइएगा। अगर आप समय पर नहीं चुकाएंगे आपका CIBIL स्कोर हैम्पर हो सकता है। ठीक है, तो दोस्तों अभी मैं आपको सीधे लेकर चलूँगा अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, यानी प्ले स्टोर पर।
दोस्तों नंबर वन पर जिस एप्लीकेशन को मैंने रखा है इसका नाम है ट्रेडोफिना। ट्रेडोफिना की अगर मैं बात करूं, बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है, पाँच मिलियन से ज़्यादा इसके डाउनलोड हो चुके हैं। और अगर मैं बात करूं तो देखिए यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का लोन मिल सकता है। चौदह से लेकर अट्ठाईस परसेंट पर एनम इनका इंटरेस्ट रेट रेंज है। और अगर मैं बात करूं तीन महीने से लेकर चौबीस महीने तक का आपको यहाँ पर टेन्योर मिल सकता है। तो ए पी आर चौदह से अट्ठाईस परसेंट है। और यहाँ पर देखिए दो प्रकार के लोन हैं, एक है क्विक कैश और एक है collateral free small business loan. इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। और इक्कीस साल कम से कम आपकी एज होनी चाहिए अगर आप यहाँ पर लोन अप्लाई करते हैं। और मिनिमम इनकम जो है आपकी बारह हज़ार होनी चाहिए अगर आप सैलरीड हैं, और पंद्रह हज़ार होनी चाहिए अगर आप स्मॉल बिजनेस या वेंडर्स से आते हैं तो। तो दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से भी लोन प्रोवाइड करा देती है। बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। कस्टमर का नंबर वगैरह यहाँ दिया गया है, आप आराम से चेक करके कॉल भी इन्हें कर सकते हैं और सारी जानकारी ले सकते हैं। और ये एप्लीकेशन जितनी भी मैं आपको बता रहा हूँ ये सभी वर्क कर रही हैं। june2023 में सभी एप्लीकेशन वर्किंग है। अगली ऐप पर चलते हैं। दोस्तों जो अगली एप्लीकेशन है ये मैं खुद भी यूज़ करता हूँ। जब मेरा थोड़ा कम CIBIL स्कोर था, यानी सेवन हंड्रेड के आसपास CIBIL स्कोर था, तो मैंने इस एप्लीकेशन का यूज़ किया था, branch personal cash loan app, और ये एप्लीकेशन वर्क करी थी, मुझे लोन प्रोवाइड कराया था। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो आपको साढ़े सात सौ रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का लोन मिल सकता है। बासठ दिनों से लेकर छः महीने तक का टेन्योर मिल सकता है।
दो से तीस परसेंट इनका ए पी आर यानी इंटरेस्ट रेट रेंज है, तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। ये जो ए पी आर रेंज है ये डिपेंड करेगा आपके रिस्क प्रोफाइल पर। एन बी एफ सी की बात करूँ, branch international financial services private limited है और N D X P to P private limited है, ठीक है। तो आप इन्हें अगर कांटेक्ट करना चाहते हैं तो देखिए इनकी कस्टमर केयर मैं आपको ईमेल आईडी बता देता हूँ, India at the rate branch dot C O पर आप इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है, सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से आपको बहुत ही ईजिली लोन प्रोवाइड करा सकती है। अगली ऐप पर चलते हैं दोस्तों। तीसरी जो एप्लीकेशन है इसका नाम है Pocketly. इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है, आप चाहें तो यहाँ से लोन अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से आपको यहाँ पर लोन प्राप्त हो सकता है। तो दोस्तों ये जो लोन एप्लीकेशन है ये सैलरीड सेल्फ एम्प्लॉयड दोनों के लिए लोन प्रोवाइड कराती है। और अगर मैं बात करूँ तो देखिए यहाँ पर आपको जो लोन मिल सकता है वो मिल सकता है आपको पचास हज़ार रुपये तक का। तो पचास हज़ार रुपये तक का यहाँ पर जो लोन मिलता है तो वो मिलता है, इंटरेस्ट रेट इनके स्टार्ट होते हैं एक से लेकर तीन परसेंट पर मंथ और मैक्सिमम जो इनका ए पी आर है वो है बारह से लेकर छत्तीस परसेंट, मतलब बारह परसेंट मिनिमम है और मैक्सिमम छत्तीस परसेंट, ठीक है। इकसठ दिनों से लेकर एक सौ बीस दिनों तक का आपको यहाँ पर टेन्योर मिल सकता है। बाकी इनके एन बी एफ सी पार्टनर्स हैं N D X P to P private limited और Spiel finance company private limited. तो यहाँ से चाहें यहाँ से भी आप लोन अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा प्रोसेसिंग फ़ी भी यहाँ पर चार्ज की जाएगी जो कि बीस रुपये से लेके एक सौ बीस रुपये तक हो सकती है, तीन से लेके सात परसेंट तक हो सकती है लोन अमाउंट की, जिसमें जी एस टी एप्लीकेबल होगी अलग से, ठीक है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। और बाकी इकसठ से एक सौ बीस दिनों तक का यहाँ पर आपको टेन्योर मिल सकता है। अगली ऐप पर चलते हैं। देखिए अगर आपको कम CIBIL स्कोर पर, कम क्रेडिट स्कोर पर लोन चाहिए तो ये एप्लीकेशन बहुत ही कमाल की है। नाम है Moneyview personal loan app. Moneyview की अगर मैं बात करूँ तो देखिए यहाँ पर अबाउट दिस ऐप के सेक्शन में चलते हैं तो दस हज़ार रुपये से लेकर आपको पाँच लाख रुपये तक का लोन मिल सकता है। यहाँ पर जो मुझे लोन मिल रहा है वो मिल रहा है पंद्रह हज़ार रुपये का। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको यहाँ पर कितने रुपये का लोन प्रोवाइड कराया जा रहा है। सोलह से लेकर उनतालीस परसेंट इनका ए पी आर है यानी इंटरेस्ट रेट रेंज है। और यहाँ पर टेन्योर जो है वो तीन साल, तीन महीने से लेकर पाँच साल तक का आपको मिल सकता है। और अगर मैं आपसे बात करूँ दो मिनट में आप यहाँ पर अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको अपना इनकम वेरिफिकेशन कराना होगा। और इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूँ तो आपसे सैलरी स्लिप या बैंक अकाउंट स्टेटमेंट यहाँ पर लिया जा सकता है, ठीक है। तो पाँच हज़ार से ज़्यादा लोकेशन पर एप्लीकेशन वर्क कर रही है। मिनिमम CIBIL स्कोर अगर आपका छः सौ भी है तो भी आप यहाँ पर लोन अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन याद रहे जितनी भी कम CIBIL स्कोर पर लोन प्रोवाइड करने वाली एप्लीकेशन है उनमें लास्ट में सिक्स मंथ से वन ईयर तक आपने कोई भी लोन डिफ़ॉल्ट ना किया हो तभी आप अप्लाई कीजिएगा, तब ज़्यादा चांसेस रहते हैं आपका लोन अप्रूव होने के। एक्सपीरियंस का साढ़े छः सौ यहाँ पर क्रेडिट स्कोर मांगा जाता है। बाकी एज लिमिट की अगर बात करूँ इक्कीस से सत्तावन साल आपकी एज होनी चाहिए। इनकम जो है रिसीव होनी चाहिए आपके बैंक अकाउंट में, ठीक है। तो इनके बहुत सारे लैंडिंग पार्टनर्स हैं, सभी के नाम बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो ये ज़रूर आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। प्रोसेसिंग फ़ी दो से लेकर आठ परसेंट तक यहाँ पर चार्ज की जाती है, तो ये आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो देखिए इनकी कॉन्टैक्ट मेल आईडी यहाँ पर दी गई है, आप इस पर इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगली ऐप पर चलते हैं दोस्तों जो अगली एप्लीकेशन है आप देख सकते हैं इसके पाँच मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं। नाम है अपबर्ड्स। अपबर्ड्स की अगर मैं बात करूं तो बीच में एप्लीकेशन ठीक से वर्क नहीं कर रही थी, मतलब बहुत दिनों तक एप्लीकेशन ने वर्क नहीं किया था, लेकिन फिलहाल अभी लोन प्रोवाइड करा रही है। यहाँ पर आपको पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपये तक का लोन मिल सकता है और यहाँ पर केवल सैलरीड लोगों के लिए ही लोन मिलता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सोलह से लेकर बत्तीस परसेंट पर एनम इनका इंटरेस्ट रेट रेंज है। बाकी अगर रिपेमेंट पीरियड की बात करूँ छः से लेकर छत्तीस महीने तक का मिल सकता है। प्रोसेसिंग फ़ी दो से चार परसेंट आपको यहाँ पर देनी पड़ सकती है, मतलब लोन अमाउंट की, ठीक है। बाकी यहाँ पर आपको चाहिए होगा PAN card, bank statement, salary slip और सब कुछ मोबाइल एप्लीकेशन से आप कर सकते हैं, मतलब कोई भी आपको पेपर वर्क करने की आवश्यकता नहीं है। सैलरीड एम्प्लॉय आपको होना ज़रूरी है। मिनिमम सैलरी सत्रह हज़ार पर मंथ होनी चाहिए। एज जो है इक्कीस साल से लेकर पचास साल के अंदर होनी चाहिए। और मुंबई, पुणे, दिल्ली, गुरुग्राम, नोएडा, बैंगलोर, चेन्नई, कोयम्बटूर, त्रिपुर, हैदराबाद, सिकंदराबाद, रंगारेड्डी, अहमदाबाद, जयपुर और भी सौ से ज़्यादा सिटीज़ हैं जहाँ पर एप्लीकेशन वर्क करती है। तो एप्लीकेशन बहुत ही अच्छी है। यहाँ पर आपका CIBIL स्कोर जो है वो अगर 625 भी है तो भी आपका लोन अप्रूव हो सकता है। और लेकिन फिर से समझा रहा हूँ, last six month to one year आपने कोई भी लोन डिफॉल्ट ना किया हो। लोन अप्रूवल क्राइटेरिया इसका जरूर ये देख लीजिएगा। इनकम टू एक्सपेंस रेशियो यहाँ पर चेक किया जाता है। डेमोग्राफिक्स में आपकी एज, मैरिटल स्टेटस, एजुकेशन वगैरह चेक की जाती है। प्रोफेशनल एक्सपीरियंस भी चेक किया जाता है। बाकी आपका पर्पस भी चेक किया जाता है लोन का, ठीक है। और बहुत ही जल्दी लोन प्रोवाइड कराती है, लेकिन यहाँ पर चौबीस से अड़तालीस घंटे भी लग सकते हैं लोन मिलने में, ठीक है। अगली ऐप पर चलते हैं। दोस्तों अगली जो एप्लीकेशन है बहुत ही ज़्यादा फेमस है, सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से लोन प्रोवाइड करा सकती है आपको। नाम है smart coin personal loan app और ये बहुत जगह वर्क करती है पूरे भारतवर्ष में, लगभग पूरे भारतवर्ष में एप्लीकेशन वर्क करती है। यहाँ पर आपको दो से नौ महीने तक का टेन्योर मिल सकता है। एपीआर की बात करूँ तीस से लेकर नब्बे परसेंट तक यहाँ पर चार्ज किया जाता है। अगर आपको बहुत ही अर्जेंट इमरजेंसी नीड है आप इस एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। आपको यहाँ पर एक लाख रुपए तक का लोन ऑफर किया जा सकता है। बाकी सात से ज़्यादा लैंग्वेज में एप्लीकेशन अवेलेबल है और बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। यहाँ पर salaried, self employed, new to credit, आपकी अगर एज इक्कीस से पैंतालीस साल है तो ही आप यहाँ पर लोन अप्लाई कीजिएगा और मंथली इनकम यहाँ पर आपकी बीस हज़ार रुपये होनी चाहिए। तो एप्लीकेशन तो मुझे बहुत ही कमाल की लगती है क्योंकि सेल्फ एम्प्लॉयड को बहुत ही ईजिली लोन प्रोवाइड कराती है, बाकी सैलरीड को भी कराती है और जो लोग न्यू टू क्रेडिट हो उनको भी बहुत ही ईजिली यहाँ पर लोन प्राप्त हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपको चाहिए होगा पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक स्टेटमेंट ऑप्शनल है, अगर आप प्रोवाइड कराएंगे आपको यहाँ पर बड़ा लोन मिलने के भी चांसेस रहेंगे। लैंडिंग पार्टनर्स के नाम दिए हुए हैं वो आप पढ़ सकते हैं। बाकी इनसे अगर आप कांटेक्ट करना चाहते हैं इनका फ़ोन नंबर और मेल आईडी यहाँ पर दी गई है। अगली ऐप पर चलते हैं। दोस्तों अगली जो लोन एप्लीकेशन है जिसको नंबर सेवन पर मैंने रखा है, इसके हंड्रेड के ही डाउनलोड्स हुए हैं अभी तक, बिल्कुल बोल सकता हूँ नई एप्लीकेशन है। यहाँ पर आपको बहुत ही ईजिली लोन मिल सकता है, बहुत ही ईजिली, मतलब कुछ ही आपको मिनटों में यहाँ पर लोन मिल सकता है दो लाख रुपए तक का, ठीक है। बाकी चार्जेस वगैरह जो हैं यहाँ पर आप अलग अलग जो क्रेडिट रिस्क प्रोफाइल होता है उनके हिसाब से अलग अलग यहाँ पर चार्ज लगते हैं, चाहे वो इंटरेस्ट रेट हो या एपीआर हो। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही इजीली आपको जो है three month to twelve month तक का यहाँ पर आपको टेन्योर मिल सकता है। बाकी twenty seven point six zero इनका इंटरेस्ट रेट रेंज है, जिसको एपीआर बोल सकता हूँ, एनुअल परसेंटेज इंटरेस्ट रेट। तो एन बी एफ सी इसके द्वारा लोन प्रोवाइड कराते हैं। लैंडिंग पार्टनर है ओरिस फाइनेंस प्राइवेट लिमिटेड। इस एप्लीकेशन का भी आप यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप सैलरीड हो या आप सेल्फ एम्प्लॉयड, लेकिन यहाँ पर आपको सैलरी स्लिप और बैंक स्टेटमेंट देना पड़ सकता है। अगली ऐप पर चलते हैं दोस्तों। अगली जो एप्लीकेशन है बिल्कुल न्यू एप्लीकेशन है, केवल पचास हज़ार ही डाउनलोड्स हुए हैं। इसका नाम है money wide personal loan app. यहाँ पर आपको बहुत ही ईजिली लोन मिल सकता है। जो लोन आपको मिल सकता है वो मिल सकता है तीन लाख रुपए तक का, सत्रह से लेकर बत्तीस परसेंट पर एनम इनका इंटरेस्ट रेट रेंज है। तीन से लेकर छत्तीस महीने तक का यहाँ पर आपको टेन्योर मिल सकता है। बाकी एपीआर की अगर बात करूँ, eighteen point two five percent से लेकर thirty seven point two five percent तक चार्ज किया जाता है। और ये एप्लीकेशन एनबीएफसी रजिस्टर्ड है। आप देख सकते हैं यहाँ पर my loan care ventures private limited, इसके अलावा H D B financial services limited. तो तीन से छत्तीस महीने तक का अगर आपको यहाँ पर टेन्योर मिल सकता है तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर बड़ा लोन अमाउंट भी ऑफर किया जा सकता है। मतलब यहाँ पर सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से सेल सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड दोनों के लिए लोन प्रोवाइड करा सकती है एप्लीकेशन, और मुझे काफ़ी पसंद है एप्लीकेशन। और अगर मैं आपसे बात करूँ तो देखिए, जब मैंने इनके कस्टमर के नंबर पे बात की थी तो उन्होंने बताया था इन्होंने काफ़ी सारे अभी लोन अप्रूव किए हैं हाल फिलहाल के दिनों में। तो आप यहाँ से भी लोन अप्लाई करके देख सकते हैं। Terms and condition, loan agreement letter वगैरह ध्यान से पढ़ लीजिएगा अगर आप किसी भी लोन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर रहे हैं तो। दोस्तों अगली जो एप्लीकेशन है इसका मैं खुद भी यूज़ करता हूँ, नाम है पोस्ट पे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, जैसे स्कैन एंड पे की आपको एक फैसिलिटी मिल जाती है। जो भी आपको एक यहाँ पर लिमिट मिलेगी उसको आप स्कैन एंड पे के माध्यम से यूज़ कर सकते हैं किसी भी मर्चेंट शॉप पर जाकर। बाकी आप इसे बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं लिमिट को। और यहाँ पर आपको तीन महीने से लेकर पंद्रह महीने तक का भी टेन्योर मिल सकता है। मतलब जो भी आपको लिमिट मिलेगी उसमें से आप जो भी यूज़ करेंगे उसका बिल जनरेट होता है हर महीने की एक तारीख को। मतलब आपने अगर इस महीने शॉपिंग की, अगले महीने की एक तारीख को बिल जनरेट होगा और एक तारीख से लेकर पाँच तारीख तक के बीच में आपको उसका पेमेंट करना होगा, या फिर आपको इसको ईएमआई में कन्वर्ट भी करा सकते हैं। ठीक है, तो या तो आप पेमेंट कर दीजिए फुल, या आप ईएमआई में कन्वर्ट करा सकते हैं। बाकी बहुत सारी यहाँ फैसिलिटी अवेलेबल है। पहले यहाँ पर पोस्ट पे नाम से एक कार्ड भी आता था जो कि वीज़ा कार्ड होता था, वो फिलहाल अभी बंद हो चुका है। और अभी जो है यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पर एक लाख रुपए की भी लिमिट मिली है, बहुत सारे लोगों को पचास हज़ार की भी मिली है, किसी को यहाँ दस हज़ार की भी लिमिट मिली है। तो ये आपके डिपेंड करेगा रिस्क प्रोफाइल पर आपको यहाँ पर कितनी क्रेडिट लाइन या लिमिट प्रोवाइड कराई जाती है। तो एक हज़ार रुपये से लेकर दस लाख रुपये तक की यहाँ क्रेडिट लिमिट आपको मिल सकती है। ठीक है, और सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड कराई जाती है। कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर इनका ईमेल आईडी दिया हुआ है, तो ईमेल आईडी के माध्यम से आप इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी top nine instant personal loan apps और फिलहाल सभी वर्क कर रही हैं june2023 में।
तो दोस्तों ये थी top nine instant personal loan apps और ये अपडेट था june2023 का एक नया अपडेट। और यहाँ पर मैंने आपको कुछ नई एप्लीकेशंस भी बताई थी। इसके अलावा मैंने आपको कुछ ऐसी एप्लीकेशन भी बताई हैं यहाँ पर जो कि कम CIBIL स्कोर, कम क्रेडिट स्कोर पर लोन प्रोवाइड कराती हैं। तो अगर आपको लोन मिलता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एक मैं आपको और ज़रूरी बात बता दूँ, आ, किसी भी लोन एप्लीकेशन से आप लोन अप्लाई कर रहे हैं, terms and condition, loan agreement letter, sanction letter ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कराया है True Balance लोन एप्लीकेशन का, NAVI लोन एप्लीकेशन का। तो अगर आप ट्रू बैलेंस या नावी से मेरे लिंक से लोन अप्लाई करते हैं तो फिर आपको काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे आपका लोन अप्रूव होने के। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक जरूर कीजिएगा। और अगर आप ट्रू बैलेंस या नावी से लोन अप्लाई कर रहे हैं तो terms and condition, loan agreement letter, sanction letter वगैरह भी ध्यान से पढ़ लीजिएगा। और जो लोन एग्रीमेंट लेटर है, सैंक्शन लेटर है, अबाउट दिस ऐप का सेक्शन है, वो आपको सभी लोन एप्लीकेशंस का पढ़ना चाहिए। और मैं जितनी भी आपको लोन एप्लीकेशंस बताता हूँ ये सभी वर्किंग होती हैं, उसी की मैं अपडेट देता हूँ। तो सभी लोन एप्लीकेशन वर्किंग हैं और सभी एप्लीकेशन एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड एप्लीकेशन हैं। ठीक है, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो उसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, फिर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।